नमस्कार मित्रों, जय माता दी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी कई हजार गुना आज के इस ज्ञानवर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में। मेष राशि वालों, मुबारक हो, महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी ने लिख दिया आपका भाग्य। अब आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर यानी कि कल से भगवान बजरंग बली जी के आशीर्वाद से बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। जी हां दोस्तों, आप सब कुछ ऊपर वाले परमात्मा के हाथ में है। अब आपके जीवन में जो भी होगा सब अच्छा ही अच्छा होगा और मंगल ही मंगल होगा। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी का आदेश अब आप सभी के जीवन काल में चलने वाला है। आने वाले समय में अब आपके जीवन में जो जो होगा देखकर पसीने छूटने लगेंगे सबके, क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है और महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी के आशीर्वाद से आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाली है अब तक की 5 सबसे बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, खुशखबरी सुनकर आपको अपनी कानों में यकीन नहीं होगा, क्योंकि अब आपकी कुंडली में स्वयं महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी विराजमान होने जा रहे हैं। जी हां, अब ऐसा सुनहरा मौका और ऐसा चमत्कारिक बदलाव आपके जीवन में होगा जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। दोस्तों, अब आपके जीवन से सभी नकारात्मक ऊर्जा का विनाश होगा और खुशियां और सुख शांति सीधा सीधा आपके घर में दस्तक देने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही खास है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इस वीडियो का निर्माण ग्रह गोचर एवं आपके चंद्र राशि के आधार पर हुआ है। बहुत ही जांच परख करने के बाद हमने आपके लिए ऐसा वीडियो का निर्माण किया है। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी से दोनों हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को पूरा अंत तक पूरा कंप्लीट देखिएगा और सभी बातों को कान लगाकर ध्यान से सुनेगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से एक निवेदन है कि वीडियो को एक लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे तन मन से, सच्चे हृदय से संकट मोचन, जय महाबली, जय बजरंग बली जरूर लिखें। जी हां दोस्तों, आपको बता दें इस समय अवधि में शनि का शश योग और काल सर्प योग बनने जा रहा है, जिसमें की आपको बहुत बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है। इन समय अवधि में दोस्तों खुशखबरियां इतनी बड़ी मिलने वाली है कि खुशखबरियों को सुनकर आप खुशी के मारे ढोल और नगाड़े बजाकर नाचने लगोगे। जी हां, इतनी बड़ी खुशखबरियां आपको एक साथ मिलने वाली है दोस्तों। अब आप हो जाओ तैयार, क्योंकि महाबली वहां शक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी के आशीर्वाद से सब लोग ताली बजाएंगे और जश्न मनाएंगे। जी हां दोस्तों, आपकी आंखें तरस गई थीं इंतजार करते करते।
लेकिन महाशक्तिशाली भगवान बजरंगबली जी के आशीर्वाद से अब आपका वह दिन आ चुका है दोस्तों। कोई कुछ भी कहे, आने वाले अगले 24 घंटे तक बिल्कुल शांत रहना, क्योंकि अब आपके जीवन में बहुत ही अच्छा समय आ चुका है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप इसी समय का इंतजार काफी लंबे समय से करते आ रहे थे। अब आपका जीवन धन्य होने वाला है और खुशियों में सराबोर होने वाला है। तो दोस्तों, इस समय अवधि में कौन-कौन सी वह खुशखबरियां मिलने वाली है, कहां-कहां से खुशखबरी आपको प्राप्त होने वाली है, इस वीडियो में हम आपके संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, वह भी ग्रह गोचर के आधार पर। दोस्तों, इतना भाग्यशाली और लाभदायक समय बार-बार नहीं आता है, इसलिए समय का सदुपयोग करें, समय का सही इस्तेमाल करें और इन सभी शुभ अवसरों का लाभ उठाएं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको एक बहुत बड़ी गुप्त बात बताने जा रहा हूं और यह गुप्त बात बाबा बागेश्वर धाम के पर्चे में निकला है, इसलिए सभी बातों को एकदम ध्यान से सुनना। दोस्तों, बताना तो नहीं चाहिए था, लेकिन मजबूरन में आकर सच्चाई बता रहा हूं और यह सच्चाई हम आपको बहुत दिनों से छुपा कर रखे हैं। वही सच्चाई हम आपको आज के इस वीडियो में अवगत कराने वाले हैं। सच्चाई जानकर और सुनकर आप खुद को संभाल नहीं पाओगे, आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। लेकिन बातें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और इन्हें बताना भी बहुत जरूरी है। दोस्तों, आपकी जिंदगी और मौत का सवाल है। आपकी जिंदगी उस खतरे के निशान पर खड़ी है जहां से बचना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन यदि आप वीडियो को अंत तक देखेंगे और सभी बातों को ध्यान से सुनेंगे, कुछ जरूरी सावधानियां हैं, अगर आप उन सावधानियां का पालन करते हैं तो इन खतरों से आप बच सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपके जीवन उसे मोड़ पर खड़ी है जहां एक तरफ आपके लिए खुशी होगी तो वहीं दूसरी तरफ आपकी मौत का तमाशा देखने के लिए लोग तैयार बैठे हैं। इसलिए आज की यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक वीडियो है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। यह वीडियो आपको सही समय पर सही डिसीजन दिलाएगा और आपको क्या करनी है यह भी बताएगा, क्योंकि अगले 24 घंटे के आपके साथ जो होने वाला है सुनकर यकीनन आपको बहुत बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि इस समय अवधि में शुक्र के साथ शनि का मिलाप होता दिखाई दे रहा है। वही दोस्तों, राहु के साथ मंगल भी परस्पर खड़े दिख रहे हैं। इसलिए दोस्तों, मैं आपको बता दें कि यह जो समय चल रहा है, इस समय आपके जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण समय है। मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे साथियों, मुझे पता है कि पिछले कुछ समय से आपके जीवन में काफी बड़ी-बड़ी घटनाएं हो रही हैं और काफी बड़ी-बड़ी अनहोनी भी हो रही है। यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, आपके जीवन में कुछ ऐसी घटना हो रही है जो कि आपकी सोच से भी परे है।
जी हां दोस्तों, आप सोचते कुछ और हो लेकिन आपके जीवन में होता कुछ और है और कभी-कभी यहां तक इस जिंदगी से आपका मन भर जाता है। कभी-कभी आपके घर परिवार में कुछ ऐसी अनहोनी घटना भी हो जाती है जिससे आपको भी बहुत ज्यादा दुख होता है और उसे समय आप बहुत ज्यादा क्रोधित भी होते हैं, गुस्सा भी करते हैं और मन ही मन आप यह सोचने लग जाते हैं कि आखिरकार मुझे किस कर्मों का सजा मिल रही है, हमने अपने जीवन में ऐसी कौन से कर्म किए हैं जिनका दुख हमें भोगना पड़ रहा है और उनका कर्ज चुकाना पड़ रहा है। यही सब सोच सोच कर आप हमेशा अपने जीवन में परेशान रहते हैं, डिमोटिवेट रहते हैं और आपके दुश्मन किसी चीज का भरपूर फायदा उठाते हैं। जितना उनका मन करता है उतना वे लोग जमकर उनका फायदा उठाते हैं। दोस्तों, एक प्रकार से यूं कहें कि आपके जीवन में दुखों का अंबार लगा हो, आपके जीवन में समस्या एक नहीं बल्कि कई सारे समस्याएं हैं, लेकिन अब आपकी वह सभी समस्या महाबली महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी के आशीर्वाद से दूर होने वाले हैं। जी हां, अब आपकी सभी समस्याओं का अंत होगा और उनका अंत महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी करने वाले हैं। इसलिए दोस्तों, अब आप हो जाइए तैयार और अपने जीवन में चल रहे सभी दुखों का विनाश करने के लिए, क्योंकि हर समय एक जैसा नहीं होता है। यदि रात है तो दिन भी आएगा और दिन है तो रात भी होगी। आपकी जानकारी के लिए बता रही, सर्दियों में जी सूरज का इंतजार होता है, गर्मियों में इस सूरज का तिरस्कार होता है। तो दोस्तों, यह बातें हैं समझने के लिए और आपको मोटिवेट करने के लिए। इस धरती पर अनेकों प्रकार के लोग हैं और लोगों के जीवन में कई अनेकों प्रकार के दुख दर्द हैं। एक से बढ़कर एक परेशानी है, लेकिन परेशानियों के बारे में दिन रात सोचकर खाली बैठने से परेशानियों का अंत नहीं होता है। जो भी होता है सब अच्छे के लिए ही होता है। एक दिन आपका भी समय आएगा और वह समय बहुत नजदीक आ चुका है। दोस्तों, यहां तक भगवान भी आपकी दुख तकलीफ को सहन नहीं कर पा रहे थे। महाशक्तिशाली भगवान बजरंग बली जी से आपकी दुख अच्छी नहीं जा रही है, इसलिए सभी देवी देवताओं ने मिलकर यह विचार किया और प्लान बनाया है कि अब आपकी राशि वालों को दुख नहीं सुख मिलेगा, क्योंकि अब आप सभी के जीवन काल में सुखों का आगमन होने वाला है। बस आपको ध्यान रखना है कि किस समय में कौन से कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी, किस समय में कौन से कार्य करने से नुकसान होगी। उन कार्यों से हमें दूर रहना है और हमारा ध्यान, हमारा मेहनत केवल उन कार्यों पर फोकस करनी है जिन कार्यों को करने से आपका भाग्य उदय होगा और आपके जीवन की एक नई खुशी, एक नई उमंग मिलेगी।
दोस्तों, वीडियो को ध्यान से अंत तक अवश्य देखना। देखिए दोस्तों, जानकारियां आपके लिए बेहद ही खास और महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको आपका दैनिक राशिफल बताने जा रहे हैं कि किस प्रकार से आपको बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, किस प्रकार से आपको शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, किस प्रकार से आपको अपनी नौकरी में प्रमोशन होगी और किस प्रकार से नए कामों में सफलता मिलेगी। देखिए दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे तक आपको इन दो मुख्य बातों को विशेष ध्यान में रखना होगा और यह दो कार्य न ही करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा, अन्यथा आपको बेवजह परेशानी में पड़ना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों, सभी लोग चाहते हैं कि हमारा एक खुशहाल जीवन हो और हमें वह सभी सुख सुविधा प्राप्त हो जिनकी हमें जरूरत है, लेकिन उसके लिए मेहनत और प्रयास कोई नहीं करना चाहता है। जबकि यह बात आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि बिना मेहनत बिना प्रयास इस दुनिया में कुछ भी संभव नहीं है और कुछ भी नहीं किया जा सकता। फिर भी यह बात कोई मानने को तैयार ही नहीं है। दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं कि अगले 24 घंटे के अंदर कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलेगी और कौन से दो बड़े कार्य नहीं करना है, तो इस वीडियो को एकदम ध्यान से देखिएगा। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि उबलते पानी में परछाई नहीं दिखती है और क्रोध अशांत मन से समस्या का समाधान भी नहीं मिलता है। इसलिए मुश्किल समय में दुख के घड़ी में परेशान होने की बजाय खुद को शांत रखने का प्रयास करें। दिमाग को ठंडा रखें, दिमाग को शांत रखें, क्योंकि मुश्किल समय में दुख के घड़ी में परेशान होने से कुछ भी नहीं होता है। शांति मन से ठंडे दिमाग का प्रयोग करें। देखिए दोस्तों, जो जितना शांत रहता है वह उतना मजबूत होता है। जिस प्रकार से लोहा जब गर्म रहता है तब उस लोहे को किसी भी आकार में मोड़ सकते हो, वैसे ही अगर आप गम रहोगे तो लोग आपको किसी भी रूप में मोड़ सकता है। इसलिए कहते हैं कि गलती के वक्त थोड़ा झुक जाने से और गुस्से के वक्त थोड़ा रुक जाने से इंसान बहुत बड़े खतरों से बच सकता है। अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से कहिएगा, गुरुजी आपने एकदम सही कहा। दोस्तों, इसी के साथ हम आपको बताना चाहेंगे कि मजाक और पैसा बहुत ही सोच समझकर उड़ाना चाहिए, अन्यथा बाद में बहुत पछताना पड़ता है। देखिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सपना एक देखोगे तो मुश्किल है, हजार आएंगी, लेकिन वह मंजर बाद ही खूबसूरत होगा जब आपकी कामयाबी शोर मचाएगी। कहते हैं ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे।
किसी को भनक तक लगे मत देना कि आप अपने जीवन में क्या कर रहे हैं और आगे क्या करने वाले हैं, क्योंकि यह दुनिया साथ देने के लिए नहीं बल्कि साथ छोड़ने के लिए तैयार है। इसलिए किसी के भी ऊपर भरोसा मत करिए, खुद पर भरोसा रखिए और जमकर मेहनत करिए। ग्रह गोचर का पूर्ण सपोर्ट सहयोग आपके ऊपर है। मंगल ग्रह का भी सहयोग आपके ऊपर है। गुरु बुध और यहां तक शुक्र अपने अपने भाव में चल रहे हैं, इसलिए इस समय अवधि में आपको जबरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। जी हां, कई सारे लाभ के मौके आएंगे और कई बड़े परिवर्तन होंगे, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि कोई भी मौका हाथ से जाना नहीं चाहिए। सभी मौके का जमकर स्वागत करें और उनका लाभ उठाएं, यही आपके हाथ में है। बाकी सब परमात्मा के हाथ में रहेगा। आपसे जितना होता है उतना करिए। आगे करने के लिए ऊपर वाला ईश्वर है। माता पिता का फूल सहयोग रहेगा और अपने माता पिता के आशीर्वाद से आप बड़ी से बड़ी कामयाबी हासिल करोगे। आपकी जीवन की सभी इच्छा पूरी हो जाएगी और अगले 24 घंटे के अंदर एक बड़ी घटना आपकी किस्मत को स्वर देगी, आपकी जिंदगी को बदल देगी। जी हां, और आपके साथ बुरा चाहने वालों का मौत का घाट उतार देंगे। यह शनि और मंगल ग्रह, जी हां, आधिकारिक पदों पर बैठे लोग अतीत की व्यक्तिगत दुश्मनी निकालने के लिए आपके काम में देरी कर सकते हैं और यह आपके लिए बहुत चिंता का विषय हो सकता है, क्योंकि इसका असर न केवल वर्तमान घटनाओं पर बल्कि आपके भविष्य के उपक्रमों पर भी पड़ेगा। इस समय बस अपने घरेलू सुख का आनंद लें और इससे आप में अधिक उत्साह पैदा होगा। आज आपके व्यवहार में स्वास्थ्य, खुशी और तंदुरुस्ती की भावना देखी जा सकती है। आप सभी के प्रति उदार महसूस करेंगे और अपने खुशनुमा मूड को दूसरों के साथ साझा करने के लिए पूरी तरह से तैयार रहेंगे। यह आपको भीड़ में लोकप्रिय बनाएगा। आपकी खुशमिजाजी, मन की शक्ति, हास्य की भावना और सामान्य खुशहाली से आपके आसपास के लोग ईर्ष्या करेंगे। इस समय आपकी लव लाइफ में ठहराव है, इसलिए आपको ऐसे लोगों के साथ समय बिताना चाहिए जो सिंगल और सतर्क हों। इससे आपको पता चलेगा कि जीवन में पार्टनर के साथ रहने के अलावा भी बहुत कुछ करना है। अगर आप अभी पूरी तरह से सिंगल हैं तो आप अपने जीवन में किसी नए व्यक्ति का स्वागत करने के लिए नए नए टिप्स जुटा सकते हैं। पिछले कुछ दिनों में काम से जुड़े सभी मामलों में सब कुछ बढ़िया चल रहा है और इस वजह से आप में अति आत्मविश्वास पैदा होने की संभावना है। आज यह जरूरी है कि आप एक कदम पीछे हटें और मूल्यांकन करें कि आपके लिए वास्तव में क्या जरूरी है और आप अपनी क्षमता से क्या हासिल कर सकते हैं। ध्यान रखें कि आप अपनी क्षमता से ज्यादा न करें। खुद के प्रति ईमानदार रहें, क्योंकि यही एकमात्र कदम है जो हर परिस्थिति में आपकी मदद कर सकता है।
दूसरों की खातिर अपनी इच्छाओं का त्याग करने के बजाय अपनी पसंद की चीज चुनने में संकोच न करें। आप यह तय करने में भ्रमित हो सकते हैं कि कहां से शुरुआत करें, इसलिए बस उन सभी चीजों को प्राथमिकता दें जिनके बारे में आप निर्णय लेने की कोशिश कर रहे हैं। आप त्वचा और दांतों से जुड़ी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं। अपने आहार में भरपूर मात्रा में फल, हरी सब्जियां, दूध और दूध से बने उत्पाद शामिल करें। एलर्जी भी हो सकती है और यह समय सभी एलर्जी से बचने के लिए विशेष ध्यान रखने का है। अपने स्वास्थ्य और सुंदरता को बनाए रखने के लिए उचित आहार और विश्राम व्यायाम आवश्यक हैं। अगर आप अपने प्रियतम के साथ कुछ रोमांटिक पल बिताने का सपना देख रहे हैं तो आज आपके लिए यह अच्छा मौका है। अपने घर की चार दीवारी में या फिर प्रकृति के करीब कहीं साथ मिलकर दिन का आनंद लें। हल्की रोशनी, खुशबू और मुलायम पर्दे रोमांस की तीव्रता को बढ़ाने में कभी पीछे नहीं रहते। ऐसा करें, आज आप खूब मौज मस्ती करेंगे। आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं जो आपको एक रोमांचक करियर अवसर प्रदान करेगा। हालांकि यह मुफ्त नहीं मिलता है और आपको इसे स्वीकार करने से पहले परिणामों के बारे में लंबे समय तक और गहराई से सोचने की जरूरत है। यह आपके आसपास के कई लोगों को भी प्रभावित करेगा, लेकिन यह दिन ऐसा महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए सबसे अच्छा नहीं है। आप उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं और आज आपको इसके लिए कई अच्छी संस्थाओं से प्रस्ताव भी मिलेंगे। छात्रवृत्ति भी मिल सकती है। कोई आपका फायदा उठाने की ताक में है। प्रारंभिक व्यवस्था करते हुए और सूचनाएं एकत्र करने में सावधान रहें। आज आप अपने भीतर बहुत शक्ति महसूस करेंगे। निराशा की जो भावना आपके भीतर कुछ दिन से भरी हुई थी वो आज गायब हो जाएगी। आप अपने अंदर अविश्वसनीय मानसिक शक्ति का अनुभव करेंगे और कोई भी काम शुरू करने के लिए खुद को तैयार पाएंगे। हालांकि इस बात का ध्यान रखें कि अपने आत्मविश्वास की झोंक में अव्यवहारिक और असंभव कामों को हाथ में न ले बैठें। आपको और आपके पार्टनर को एक साथ अच्छा समय बिताए हुए काफी समय बीत गया है। अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद अपने पार्टनर के लिए कुछ समय निकालें। अपने पार्टनर के लिए कुछ उपहार या कोई काम आने वाली चीज भी खरीद सकते हैं। इससे उन्हें आपके प्यार और देखभाल का अंदाजा भी हो जाएगा। आज आपके मालिक केवल वे सुनेंगे जो वे सुनना चाहते हैं और यह स्थिति स्वतंत्र रूप से अपने आप को व्यक्त करने से आपको रोकती है।
आपके सहयोगियों ने ऐसी स्थितियों में बहुत अच्छी तरह से आपका समर्थन किया है और ये समय उन लोगों से प्राप्त हुई मदद की सराहना करने का समय है। जब आपके मालिक का मन स्थिर होगा तब आपके धन प्राप्ति के योग्य है। आपने अपने लिए बहुत ऊंचे मानक तय किए हैं और आप इन्हें हासिल करने के लिए बहुत प्रयास कर रहे हैं। फिर भी लक्ष्य तक पहुंचना मुश्किल होगा और इससे आपको थोड़ी निराशा होगी। आपको लक्ष्य तय करने से पहले अपनी क्षमताएं ध्यान में रखनी होंगी। समय कोई बद्धा फैसला लेने के लिए उपयुक्त नहीं है। आप में अपने करीबियों के लिए अपना जीवन अर्पण कर देने तक की भावना है। इस भावनात्मक जोश की ऊर्जा को खुद अपने शरीर के भले के लिए प्रयोग भी करके देखें, क्योंकि इसे भी तो आपके प्रिय की सूची में आना चाहिए। अपनी सब जरूरतों का ध्यान रखें, क्योंकि शरीर के प्रति प्यार जाहिर करने का यही एक तरीका है। सबसे बड़ी बात तो यह है कि अगर आपका शरीर ही ठीक नहीं होगा तो आपके पास करीबियों को अर्पण करने के लिए जीवन भी नहीं होगा। आज का दिन अपने रिश्तों की खटास और कड़वाहट को कम और सही करने का है, लेकिन आप ही को पहला कदम उठाना पड़ेगा। आपको महत्वाकांक्षा और गर्व को पीछे रखना होगा और चीजों को खुद अपने हाथों में लेना होगा, अन्यथा आपका रिश्ता एक उथल-पुथल सवारी की तरह आगे बढ़ेगा। आज आपका साथी अपना मन सारे सुझावों के लिए खुला रखेगा।
आप दृढ़ निश्चय वाले इंसान हैं और आप एक बार कोई काम शुरू कर दें तो पूरी मेहनत से उसे पूरा करते हैं। आप औरों के कहने पर नहीं जाते, आप वह भी करने की क्षमता रखते हैं जो दूसरे कभी नहीं कर सकते, इसीलिए आप उनसे आगे हैं। अपना यह नजरिया हमेशा बनाए रखें तो आप उन मंजिलों पर भी पहुंच सकते हैं जो दूसरे सोच भी नहीं सकते। आपको आज यह महसूस होगा कि सेहत का संबंध शरीर की बजाय मन से अधिक है। आप इसे समझने के बाद अपनी चिंता तथा तनाव से छुटकारा पाने की दिशा में पहला कदम उठाएंगे और इससे न केवल आपका स्वास्थ्य बल्कि प्रवृत्ति में भी सुधार होगा। कोई प्रेरणादायक टेप सुने या आरामदायक मसाज की योजना बनाएं। त्वचा संबंधी छोटी समस्याएं जैसे मुंहासे आदि आपको परेशान कर सकते हैं। आज रोमांस के लिए बहुत अच्छा समय है। आपको अपने पार्टनर को यह दिखाने की जरूरत है कि आप उन्हें या इस रिश्ते को गंभीरता से महत्व देते हैं। यह सही समय है कि आप इसके लिए अतिरिक्त कोशिश करें ताकि आपके पार्टनर को भी यह बात महसूस हो। आज आपकी रोमांटिक लाइफ एक अंतरंग डिनर, किसी रोमांटिक भाव, भंगिमा या गिफ्ट से नए मुकाम पर पहुंच सकती है।
शोध विद्यार्थियों को आज के दिन शुभ संदेश मिल सकता है। जो विद्यार्थी आज के दिन प्रतियोगिता परीक्षा में भाग ले रहे हैं, वे भी अपनी आशा से ज्यादा अच्छी परीक्षा देंगे, परंतु समय के अनुसार निर्णय और काम करना काफी महत्वपूर्ण होगा। इन घटनाओं से आपको जो अवसर मिल रहे हैं, आपको शीघ्र अतिशीघ्र इनका उपयोग करना होगा, अन्यथा अवसर हाथ से निकल सकता है। आपको एक कठोर और कठिन निर्णय अपने कार्य क्षेत्र या करियर की सुरक्षा के लिए लेना पड़ डी एच सकता है। आपके मिलनसार स्वभाव के कारण आपके बहुत सारे दोस्त हैं, लेकिन ये सभी विश्वसनीय नहीं हैं। आज किसी भी दोस्त पर विश्वास करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह से जान लें। आज आप बिल्कुल स्पष्ट सोच रहे हैं और आप मुश्किल योजना बनाएंगे और उसे बहुत अच्छी तरह कार्यान्वित भी कर पाएंगे। अपने अधूरे काम आज पूरे कर दें और चिंता मुक्त हो जाए। आपको यह बात बहुत ध्यान देकर समझने की आवश्यकता है कि आपका स्वास्थ्य आपकी संपत्ति है और आपको इसका बहुत ध्यान रखना है। आज स्वास्थ्य संबंधी कोई कार्यक्रम, कोई खेल या कोई अभ्यास कक्षा शुरू करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। तैराकी या पानी संबंधी कोई अन्य कार्यकलाप विशेष लाभकारी होंगे। अगर आप आज स्वास्थ्य संबंधी कोई कार्यक्रम शुरू करते हैं तो उसकी सफलता की संभावनाएं अधिक होंगी। आज का दिन संबंध सुधारने और पुराने गलतफहमी को स्पष्ट रूप से दूर करने के लिए एकदम उचित है। आज आप एक ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जो आपसे दूर हो गया था। इस बात की संभावना है कि प्यार की पुरानी दीवानगी आपके मन में दोबारा जग उठे। अतीत और वर्तमान के रिश्तों का संतुलन साधना आज के दिन का सबसे बद्धा चुनौतीपूर्ण कार्य होगा। आप अपने वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए और अपने परिवार की धन वृद्धि के लिए शक्तिशाली ऊर्जा से भरे हुए हैं। आप अधिक ज्ञान को प्राप्त करने में सक्षम हो जाएंगे और जिससे आप अगली बार किसी की सेवा करने पर अधिक कमाने लायक हो जाएंगे। इस तरह से आपके हाथों में वित्तीय सुरक्षा और सफलता के लिए सभी सामग्री रहेगी। आज का दिन अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए बिल्कुल सही है। आज आप सामान्य से अधिक आक्रामक और दृढ़ व्यवहार करेंगे। इससे आसपास के लोगों को आश्चर्य होगा। उन्हें शायद आपके बारे में अपनी राय बदलने पर भी मजबूर होना पड़े, लेकिन उनके आश्चर्य की भावना से आपको आज जरूरी मौका मिल जाएगा। इस अवसर का फायदा उठाने से न चूकें। आपकी सेहत काफी अच्छी लग रही है। आज अपना मनपसंद खाना खाकर आनंद लें। शराब पीकर गाड़ी चलाने से बचें। कोई अप्रत्याशित तथा अचानक नुकसान हो सकता है। आज कहीं यात्रा करना सुरक्षित नहीं होगा। विशेषकर जो लोग इसी प्रकार के कामों या नौकरी में हैं, बहुत अधिक सावधान रहें। आप काफी संबंधों में अपनी किस्मत आजमा चुके हैं और अब छोटे-छोटे संबंधों से बोर हो चुके हैं।
अब आपको अपने निजी दायरे में वापस आ जाना चाहिए, जहां कोई झांक भी ना सके। अगर आप किसी संबंध से परेशान हो चुके हैं और इससे पूरी तरह बाहर नहीं निकल पा रहे, तो अपने साथी को इस बारे में बताकर आप छोटा सा ब्रेक तो ले ही सकते हैं। इस बात के काफी मजबूती से संकेत मिल रहे हैं कि आपको अपनी नौकरी की वजह से विदेश जाना पड़ सकता है। जिन विद्यार्थियों ने वीसा के लिए आवेदन किया हुआ है, उनका काम आज पूर्ण होने के आसार बन रहे हैं। आपका कार्यस्थान का परिवर्तन ऐसी जगह हो सकता है जिससे आप अनजान हो। आपको इस अवसर का लाभ उठाना है ताकि यह मौका कहीं हाथ से न निकल जाए, जिससे आपके करियर को नई गति मिलेगी। अगर आप पहले से ही विदेश में कार्यरत है तो अपनी मातृभूमि में वापस कार्य करना इतना लाभप्रद नहीं होगा। आप आज रियल एस्टेट से जुड़ा कोई लाभकारी लेन देन पूरा करने वाले हैं। सकारात्मक सोच आपकी शक्ति है और आपको इसका लाभ उठाना है। आपका कोई करीबी भी आपको इसके लिए प्रोत्साहित करेगा। आप आध्यात्मिक विकास के साथ साथ जीवन की भौतिक खुशियों का भी आनंद ले पाएंगे। नई सोच से समृद्धि हासिल होगी। आपके शरीर ने आपका बहुत साथ दिया है और लगातार आपके लिए काम करता रहता है। इसीलिए आपके लिए भी यह कोई बड़ी बात नहीं होनी चाहिए कि आप अपने शरीर के लिए कुछ करें। आपको खूब एक्सरसाइज और अच्छी नींद लेनी चाहिए। अगर आपके शरीर को सामान्य काम करने में भी कोई तकलीफ आ रही है तो इसे ठीक रखने के लिए सावधानी बरतें। ऐसी एक सावधानी है पानी की मात्रा बढ़ाना। एक शुष्क पतझड़ के बाद आपके जीवन में प्यार के फिर से सक्रिय होने की संभावना है। कुछ समय से आपका प्रेमी आपकी अनदेखी कर रहा था, लेकिन अब वह अपने प्रयासों को दुगना करेगा ताकि इस अनदेखी की भरपाई हो सके। प्यार में आक्रामक न हो, बल्कि उन पलों को याद करे जो कि आपके लिए इतने महत्वपूर्ण थे। आपको अतीत की शिकायतों और पछतावों को पीछे छोड़ ढहाना होगा। आज का दिन नई शुरुआत के लिए बिल्कुल सही है। आप अपने आप को पीछे धकेलने वाली चीजों से आज मुक्त महसूस करेंगे। किसी नए अवसर में जिंदगी बदलने की क्षमता है, लेकिन आपको उसे समय रहते पकड़ देना होगा। समय रहते लिया गया निर्णयात्मक फैसला आपके लिए काफी महत्वपूर्ण एवं लाभकारी बदलाव ला सकता है। जो लोग आपको अपना करीबी समझते हैं, आज आप उनके लिए प्यार और सहायता का स्रोत बनना चाहते हैं, लेकिन उनकी देखभाल के साथ साथ अपनी सेहत को भी नजरअंदाज न करें। किसी भी तरह के इंफेक्शन से बचने के लिए घर का बना खाना और यह तक कि पानी भी घर से लाएं। अपने समय का सीमांकन करें कि आप खुद के लिए और दूसरों के लिए कितना समय रखना चाहते हैं।
आज का दिन प्यार के लिए उपयुक्त है। अपने प्रिय के लिए अपनी प्रशंसा और प्यार का इजहार उसके लिए कुछ स्पेशल करके करें और देखें कि दिन कैसे खास बन जाएगा। रोमांस की संभावना है। अगर आप अकेले हैं तो आज आपकी मुलाकात अपने प्यार से हो सकती है, या फिर आप अपने किसी करीबी को ही नए सिरे से रोमांटिक तरीके से देख सकते हैं। आज अपने कार्य से संबंधित कारणों से अपने निवास स्थान में परिवर्तन की संभावना है। आपको पदोन्नत किया जा सकता है और एक अलग क्षेत्र के लिए स्थानांतरित किया जा सकता है, या आप कोई दूसरी नौकरी को ग्रहण कर सकते हैं। आप एक पेशेवर सलाहकार या अपने किसी करीबी से आज कैरियर से संबंधित सलाह ले सकते हैं। अगर आप इस सलाह पर पर्याप्त ध्यान देंगे तो आप काफी लाभान्वित हो सकते हैं। ऐसा करने से आपको उस कार्य में सफलता मिल सकती है। घर में आर्थिक तंगी रहती है तो माता लक्ष्मी को गुलाब के फूलों के साथ दो लौंग भी पूजा में अर्पित करें। इसके अलावा एक लाल रंग के कपड़े में पांच लौंग और पांच कौड़ियों बांधकर तिजोरी या फिर अलमारी में रख दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी की कृपा होती है और घर में धन का आगमन होता है। आपके लिए वर्तमान स्थिति काफी मुश्किल भरी है, लेकिन सहन करने के अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं है। आज भी आपके पार्टनर से आपकी लड़ाई हो सकती है और अगर स्थिति अधिक खराब हुई तो अलग होने की नौबत भी आ सकती है, लेकिन आपको शांति बनाए रखनी होगी क्योंकि यह अस्थायी चरण है। खुद पर अपने अहंकार को हावी न होने दें। आगे बढ़ाकर बातचीत से अपने पार्टनर के साथ सब गिले शिकवे हमेशा के लिए दूर कर लें। आज का दिन अपने सभी लंबित कार्यों को पूरा करने के लिए एकदम सही है। आप किन्हीं बाहरी कारणों से समय पर अपना काम खत्म नहीं कर पाए, इसलिए आपको शीघ्रता दिखानी होगी क्योंकि आपका काफी कार्य लंबित है। आज नई प्रतिबद्धताओं का दबाव कम होगा, इसलिए आप अपनी पुरानी प्रतिबद्धताओं को समय पर खत्म कर पाएंगे और इन सभी कार्यों को पूरा करने के बाद आराम करने के लिए आपको पर्याप्त समय मिलेगा और आनंद भी, क्योंकि आपने अपने सारे लंबित कार्यों को पूरा कर लिया है। छोटी छोटी परेशानियां और असहमतियां दिन भर सामने आती रहेंगी। आपको इन छोटी छोटी बातों की उपेक्षा कर देनी है, नहीं तो आप अपनी मानसिक शांति को नष्ट कर लेंगे। अपनी समस्याएं किसी के साथ बांटने की कोशिश करें, आपको अच्छा अनुभव होगा। एकांत की गतिविधियां आज बहुत अच्छी रहेंगी। आज आप खुद को किसी ऐसे आदमी की वजह से गुस्से में अनियंत्रित पाएंगे जो बिना बात आपकी सब चीजों में टांग अड़ाता रहता है। इससे आप बेहोश भी हो सकते हैं, इसीलिए अपना ध्यान रखें और इस आदमी हकराप तरोताजा भी होंगे और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। कोई ऐसा आपके नजदीक है जिसका आकर्षण जबरदस्त है, लेकिन फिर भी आप अभी उनके दिल में अपनी जगह नहीं बना पाए हैं।
निराश न हो, उनके दिल में जगह पाने की कोशिशों से ही आप उनके दिल में अपनी जगह बना चुके हैं। हालांकि वे ऐसा दिखाते नहीं, लेकिन प्यार पनप रहा है। आपको बहुत जल्द इसका एहसास भी हो जाएगा। आप अपने सभी लक्ष्यों को समय पर पूरा करेंगे और कार्य क्षेत्र में शांति का माहौल रहेगा। लेकिन व्यापार के मामलों में किसी भी समझौते पर हस्ताक्षर करने से पहले कानूनी विशेषज्ञों से परामर्श करें। धोखाधड़ी की संभावना है। यदि संभव हो तो अपनी व्यापारिक सौदों को दूसरे दिन पर ठाले और अपने सहयोगियों की विश्वसनीयता का मूल्यांकन करें। आप आज होने वाली घटनाओं के कारण और कई तरह की उलटी सीधी सूचनाओं के कारण खुद को उलझन में फंसा हुआ अनुभव करेंगे। इस समय आपका सही मार्गदर्शन आपके मन की आवाज ही कर सकती है। जैसा आपका मन कहता है वैसा ही करें। इससे आपको काफी कुछ सीखने को भी मिलेगा और आप उस दिशा में आगे बढ़ पाएंगे जिस दिशा में आप बढ़ना चाहते हैं। सांस से जुड़ी छोटी मोटी समस्याएं हो सकती हैं। ऐसी किसी जगह पर जाने से बचें जहां एलर्जी पैदा करने वाले पदार्थ मौजूद हो सकते हैं। जो खनन या फिर इसी प्रकार के क्षेत्र में काम करते हैं उनके लिए इनसे बच पाना पूरी तरह तो संभव नहीं है, लेकिन उन्हें अपने स्वास्थ्य में सुधार होने तक सावधानी के तौर पर कुछ दिन काम से छुट्टी ले लेनी चाहिए ताकि समस्या ज्यादा न बढ़े। पिछले कुछ दिनों से आपके वर्तमान या होने वाले संबंध को लेकर आपके मन में ढेर सारी चिंताएं और संदेह हैं। आज सारे संदेह मिट जाएंगे और आप अपने संबंध और अपने पार्टनर के बारे में स्पष्ट होकर सोच पाएंगे। आप अपनी लव लाइफ के बारे में अच्छा और स्पष्ट निर्णय भी ले पाएंगे।